सबस्क्राइब करें हमारे चैनल आयरुवेधिक हर्म को और दबाएं जोर्टिफिकेटन बेल को जिस से आपको आयरुवेधिक टिफ सबसे पहले मिलती रहे बसकार दोस्तों मैं आरके राय आपका अपना चैनल आईवेडी घर में शागत करता हूँ दोस्तों आज हम बात करेंगे हाट ब्लॉकेज के बारे हाट ब्लॉकेज आज कल आम समस्या हो चुकी है हर दस आदमें से एक आदमी आज से द्रस्त पीडित है आज हम बताएंगे आस लग्षड दिखाई नहीं देता है इसमें हल्की फुलकी से सांसे फूलना और आता है सेकंडी स्टेज में जब आता है तो आदमी को चक्कर आते हैं सिर्दर्ध होता है कभी-कभी बेहोस हो जाता है छोटी सांसे आती हैं सीडी में दर्द रहना आदी है यह सब जो उप हार्ट ब्लॉकेज की लग्षड है तीसरे स्टेज में आने के बाद में आदमी को अटायक आता है इसके लिए आदमी को होना परता है चूंकि यह बहुत खातक होता है तो आए हम बताते हैं कि सबसे पहले कुछ सावधानी अगर हम करते रहें जिससे कि हमें हार्ट ब्लॉक होने से रोका जासा है आप कुछ यह घरेलू टिप्स करते रहेंगे जिससे हार्ट ब्लॉकेज होने की संभावना कम हो जाती है तो नंबर वन सबसे पहले तुलसी के पत्ते का रस में सहद और नीवू का रस मिला कर सुगह पीए या आपके ब्लॉकेज रोकने में काफी मद कारक है लेकिन डाइबिटी मरीदों के लिए नहीं जिन पेशंट को यह सुगर हो यह उच के लिए नहीं दूसरा है सफेग मिर्च जैसे काली मिर्च होती है वैसे सफेग मिर्च होती है हो सके तो अपने खाने में प्रयोग करें तीसरा है दाल चीनी दाल चीनी का पाउडर बना लें और उसको पानी में गोल कर सुबर नास्ते के बाद पीए या हाट ब्लाकेज रोकने में काफी फाइदे मंद होता है चौथा है एक गिलास गुनगुने पानी में नीबू का रस, काली, मिर्च और सहट डाल कर पीए या भी हाट ब्लाकेज के लिए काफी फाइदे मंद है और एक गिला दूद में हल्दी डाल कर उबालें और गुनगुना रहने पर सहट डाल करके पीए यह हार्ट ब्लॉकेज के लिए बहुत फाइदेमान है उपरोग्त टिप्स में से कोई एक इस्तेमाल रेगुलर करें जिससे आपके हार्ट ब्लॉकेज होने की संभावनों को कम इस सकते हार्ट ब्लॉकेज रोकने की कुछ सावधानिया आप जरूर कर सकते हैं नमबर एक आयली खाना खाने से बचेंगे नमबर 2 मसाले का प्रयोग कम से कम करें नबर 3 थोड़ा हलका फुलका डेली ब्यायाम जरूर करें 10 मिनट ही करें लेकिन डेली बेस पे करें चौथा कम से कम साथ से आठ घंटे की मीड लेने की कोशित करें तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी है तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर करना और हां लाइक करना न भूलें हम कुछ नए और टिप्स के साथ जल्द ही उपस्तित होंगे तब तक के लिए नमस्कार